Five ways to be more productive. आप में से काफी सारे ऐसे लोग हैं जो करना तो बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, क्योंकि अपना दिन कब शुरू होता है और कब खत्म हो जाता है पता ही नहीं चलता। तो इस बारे में हम आज बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ankush Lamba. स्वागत है आप सभी का BANKING CHRONICLE यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। दोस्तों, five ways to be more productive, इसके बारे में मैं क्यों आज बात करने वाला हूं, इसके पहले पहले तो मैं आप लोगों को रीजन बताता हूं। होता क्या है ना कि मेरे साथ भी ये चीज हो चुकी है कि मैं सुबह उठता हूं, उठने के बाद मैं कुछ अपने काम करता हूं जो भी मुझे लगता है कि हाँ ये चीजें मुझे आज करनी है, बट मैं जितना सोच पाता हूं कि मुझे आज ये ये चीजें करनी है वो कुछ हो ही नहीं पाता। मतलब रात को जब हम सोने जाते हैं तब मुझे ऐसा लगता है कि यार पूरा दिन निकल गया, हमने कुछ किया ही नहीं। तो ऐसा वो दिन जब आपको लगे कि you are satisfied with your work, आपने क्या सुबह से लेकर शाम तक किया। अगर किसी भी दिन सोने से पहले अगर आपको ये सुकून मिल जाए ना कि हाँ आज मैंने जो सोचा था वो मैंने कर लिया, साथ ही साथ मैंने कुछ एक्स्ट्रा वर्क भी कर लिया, तो आपको डेफिनेटली ये चीज लगेगी कि यार सच में मतलब प्रोडक्टिव था आज का दिन। तो तो ऐसे कुछ पांच चीजें, पांच हैबिट्स मैं आप लोगों को बताता हूं जो आप लोगों को अपने लाइफ में अप्लाई करनी चाहिए, जिससे कि आप प्रोडक्टिव बन सकते हैं, चीजें ज्यादा कर सकते हैं। आप पढ़ना चाहते हैं, करना चाहते हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। सबसे पहली चीज तो यह है दोस्तों कि जो हमारे साथ प्रॉब्लम क्या होती है ना कि हम अपने दिन की शुरुआत सही तरीके से नहीं करते। होता क्या है ना कि जब आप अपने दिन की शुरुआत कर रहे हो ना, वो आपका स्टार्टिंग स्टेज है। स्टार्टिंग स्टेज जैसे बोलते हैं ना कि एक बच्चा इंग्लिश बहुत अच्छे से सीख जाता है, एक नहीं सीख पाता, क्योंकि उसकी अपब्रिंगिंग बचपन से उसने नहीं सीख, चीज, नहीं चीजें सीखी है नई नई, या फिर इंग्लिश बोलना बचपन से उसने नहीं सीखा तो प्रॉब्लम आती है बाद में। वही एक बच्चा होता है जो बचपन से माँ बाप उससे इंग्लिश में बात कर रहे हैं, इंग्लिश वीडियोस देख रहे हैं, इंग्लिश कार्टून देख रहे हैं, और वो बच्चा इंग्लिश बोलने लगता है, इंग्लिश समझने लगता है, बहुत ही आसानी से उसको सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो हमको अपने दिन की शुरुआत बहुत ही बेहतरीन तरीके से करनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ कि आपका उठने का एक समय फिक्स होना चाहिए कि हाँ आप आपने एक टाइम फिक्स कर लिया कि हाँ आप आठ बजे उठ रहे हो या पाँच बजे उठ रहे हो। बहुत लोगों को मैंने ये आ, कहते सुना है कि आप जितनी जल्दी उठोगे आपका दिन उतना बड़ा होता है। ये चीज़ मेरे हिसाब से गलत है। क्यों गलत है उसके पीछे का रीज़न बताता हूँ। एक बंदा जो सुबह पाँच बजे उठ रहा है लेकिन रात को नौ बजे सो जा रहा है, काउंट कर लीजिए कितने आवर्स हैं उसके पास। लेकिन एक बंदा जो सुबह आठ बजे उठ रहा है लेकिन रात को दो बजे सो रहा है, उसके आवर्स काउंट कर लीजिए। तो बात इस चीज से मैटर नहीं करती कि आप कितने बजे उठ रहे हो, कितने बजे सो रहे हो। फर्क ये पड़ता है कि आप उठकर क्या कर रहे हो। अब फॉर एग्जाम्पल अगर आप आठ बजे नौ बजे उठने वाले इंसान हो, अगर मैं आपको बोल दूं आप पाँच बजे उठ जाओ, आप पाँच बजे उठ तो जाओगे, थोड़े बहुत काम कर भी लोगे, लेकिन काम करते करते आप उबासी ले रहे हो, आपको नींद आ रही है। या फिर पाँच बजे उठकर आप दो तीन घंटे तो बहुत प्रोडक्टिव काम कर लिए, दो तीन घंटे बहुत एनर्जी के साथ काम कर लिए नौ दस बजे तक, लेकिन दस बजे के बाद फिर आप एकदम डिजीनेस फील कर रहे हो, एकदम नींद आ रही है, थकान सी महसूस हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है चलो थोड़ी देर सो लेते हैं। और जहां आप ग्यारह बारह बजे सोने के लिए गए, दो तीन घंटे चार घंटे आपके ऐसे ही निकल गए, शाम को आप एकदम बहुत ज़्यादा डल फील कर रहे हो। तो ऐसा करने का कोई फायदा है? आप सोचिए खुद। मैटर ये नहीं करता है कि आप कितने बजे उठ रहे हो, कितने बजे सो रहे हो, मैटर ये करता है कि उठने के बाद आपका एनर्जी लेवल क्या है। आपका एनर्जी लेवल अगर ये है, ठीक है, इसको मेंटेन करके चलिए, बट कोशिश करिए कि अपने एनर्जी लेवल को आप धीरे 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 इंक्रीज करें। शुरुआत में क्या होगा कि जब आप अपने एनर्जी लेवल को इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे ना, तो वो उसका इंक्रीज जो होगा ना, वो ग्राफ जो होगा ना, वो ऐसा धीरे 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 जाएगा। लेकिन सडन कुछ दिनों के बाद जब आपकी आदत हो जाएगी ना, वो ग्राफ सडनली इंक्लाइन होगा, जिस चीज को आप समझ भी नहीं पाएंगे। और ये वो चीज है जो आपको लाइफ में करनी है, क्योंकि अगर आपने ये कर लिया तो समझ लीजिए आपने लाइफ में बहुत कुछ कर लिया।
एनर्जी लेवल इंक्रीज कैसे करें? मेडिटेशन तो ये करो।
अब बात आती है कि एनर्जी लेवल को इंक्रीज कैसे किया जाए। काफी सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि सर एनर्जी लेवल इंक्रीज तो करना चाहते हैं, जैसे मुझसे अभी अभी तो नहीं बोलूंगा, लेकिन हाँ आज से एक साल पहले, डेढ़ साल पहले, दो साल पहले जब मैं दिन दिन भर क्लासेस लेता था, आठ आठ घंटे दस दस घंटे की, तो बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछते थे कि आठ घंटे की क्लास के बाद सर आप इतने एनर्जेटिक कैसे रहते हैं, आप इतने सुबह से क्लास ले रहे हैं, सुबह आठ बजे से नौ बजे से क्लास ले रहे हैं, रात को आठ बजे भी आप क्लास ले रहे हैं, इतने एनर्जेटिक तरीके से आप कैसे क्लास ले पा रहे हैं? तो दोस्तों इसके लिए ना एक जुनून चाहिए होता है। अगर आपके अंदर वो जुनून है, अगर आप कुछ चीज़ को करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप उस चीज़ को कर लोगे, आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हर चीज़ के पीछे आपका, मतलब आप कोई भी एफर्ट कर रहे हो ना, वो एफर्ट क्यों करते हो? फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक और एग्जाम्पल देना चाहूंगा। मैं एग्जाम्पल्स से ही इसलिए बात कर रहा हूं दोस्तों क्योंकि बिना एग्जाम्पल्स के आप चीज़ों को समझ नहीं पाएंगे। अगर आपको पता है कि आपको दस फ्लोर तक जाना है, लिफ्ट काम नहीं कर रही है, आप सोचो आपका एनर्जी लेवल किस किस हाई पर होगा। क्या है, मुझे दस फ्लोर चढ़ने हैं, ऐसा तो नहीं है नहीं मुझे नहीं जाना, छोड़ दो यार, नहीं जाते। ऐसा थोड़ी करोगे कि नहीं मुझे जाने नहीं, छोड़ दो यार, नहीं जाते, लिफ्ट चालू होगी तब जाएंगे, ऐसा नहीं है। आप कोशिश करोगे, आप स्टार्ट करोगे, हो सकता है कि सातवें फ्लोर तक आप फुल एनर्जी के साथ जाओ, उसके बाद थोड़ा सा आपका एनर्जी डाउन हो जाए।
लेकिन वही चीज अगर आप ये सोचो कि 10 फ्लोर नहीं 3 ही फ्लोर है, और अगर आप शुरू में ये सोचो 3 फ्लोर बिना लिफ्ट के कैसे जाएंगे, तो एक फ्लोर के बाद ही आपकी एनर्जी डाउन होने लग जाएगी। मतलब मेन इंपॉर्टेंट चीज यहां पर क्या थी जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, समझाने की कोशिश कर रहा हूं, वो है आपका गोल। आपका गोल क्या है? अपना गोल अगर आप हाई सेट करोगे तो आपका एनर्जी लेवल हाई रहेगा। अगर आप अपना गोल लो सेट करोगे आपका एनर्जी लेवल लो रहेगा। क्योंकि आप जो अपना गोल सेट करते हैं ना, उसके हिसाब से आपकी एनर्जी आपको, आपका दिमाग, आपकी बॉडी देती है, क्योंकि आप सोच उस तरीके से रहे हो, आपकी सोच उस तरीके से चल रही है। जो कि मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा बोलता हूं, आप सभी को मैंने कहा है कि आप कभी भी ना कट ऑफ को देखकर काम मत करो। 60 गया था कट ऑफ, मुझे 60 के हिसाब से काम करना है, नहीं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि अगर आप 60 के हिसाब से काम करोगे ना तो हो सकता है कि आप वो 60 भी क्रॉस ना कर पाओ। अगर 60 गया था कट ऑफ, अगर, अगर आप 80 के हिसाब से तैयारी कर रहे हो तो डेफिनेटली 60 क्रॉस करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप आज नहीं तो कल कर लोगे, थोड़ा सा समय लगेगा, थोड़ी मेहनत लगेगी, थोड़े एफर्ट्स लगेंगे, करना पड़ेगा, कंफर्ट जोन से थोड़ा सा बाहर निकलना पड़ेगा, थोड़ा सा। तो ये चीज़ों को करिए, बहुत आप लोगों को फायदे इससे मिलेंगे। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों, हमारी डाइट। अगर आप डाइट अच्छी लेते हैं तो डेफिनेटली मैं, मैं इस चीज़ में भी फिर से एग्जाम्पल दूंगा। अभी अभी नीचे ना एक कमेंट आता ही होगा, अरे कितना एग्जाम्पल देते हो सर। तो एग्जाम्पल इसीलिए ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि हम एग्जाम्पल से ही चलते हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हैं। अगर आपकी डाइट अच्छी है, अगर आप अच्छा अच्छा खाना खाते हैं, ये आप लोगों ने बहुत जगह सुना होगा, अगर आप अच्छा चीज़ें खाते हैं, अच्छा खाना खाते हैं, अपनी बॉडी को अच्छी चीज़ें देते हैं, तो डेफिनेटली आप अच्छा प्रोडक्टिव चीज़ें कर पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, फिर से एक नया एग्जाम्पल कि गाड़ी चलती है पेट्रोल से, मतलब उसका खाना क्या है, पेट्रोल। अगर पेट्रोल वाली गाड़ी है तो डीजल वाली गाड़ी है तो डीजल। आप पेट्रोल वाली गाड़ी में अगर मट्टी का तेल बोलते हैं, जो केरोसिन ऑयल बोलते हैं, उसको डालकर अगर गाड़ी को चलाने की कोशिश करोगे तो क्या वो चलेगी? आप सोचिए खुद। या पेट्रोल वाली गाड़ी में आप डीजल डाल के चलाने की कोशिश करोगे तो क्या वो गाड़ी चलेगी? चलो चल भी गई, कितना चल लेगी, इंजन खराब हो जाएगा। तो मेन चीज़ वही है कि आपकी ये जो बॉडी है ना, ये आपका इंजन है, इसमें आपको अच्छी चीज़ें अंदर डालनी है। आप जितना अच्छा प्रोडक्टिव चीज़ें चाहते हैं ना, तो आपको अच्छी चीज़ें करनी पड़ेंगी। खान पान आपका बिल्कुल सही रहना चाहिए, ये नहीं कि कुछ भी खा रहे हैं। मैंने किया, मैंने ये सब गलतियां की, इसलिए मैं आप लोगों को गाइड कर सक रहा हूँ कि बाहर का तला भुना खाना, समोसा, आप तो जानते ही हैं मेरा फेवरेट समोसा, जब देखो समोसा, डेली 2 से 4 समोसे तो मैं खाता ही खाता था। कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ गए, बहुत सारी चीज़ें हो गई दुनिया में, हार्ट प्रॉब्लम्स, ये वो दुनियादारी की चीज़ें। तो ये सब चीज़ों से अगर आपको बचना है तो एक्सपीरियंस होल्डर हूँ मैं, मुझे पता है कि ये सब चीज़ें नुकसान करती है, आपको समझना पड़ेगा ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ें आपको छोड़नी पड़ेंगी।
अच्छा होना चाहिए आपका खान पान। अब एक और इंपॉर्टेंट ऐसी चीज़ के बारे में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ, जो चीज़ शायद मैंने भी आज तक, शायद क्या मैंने नहीं की है कभी भी, वो है योगा। योगा आप लोगों को करना चाहिए दोस्तों। मैं नहीं कर पाया, ये मेरी गलती है, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं योगा करना स्टार्ट करूँ। मेरी वाइफ योगा में सर्टिफाइड है, तो चाह तो रहा हूँ मैं भी कि मैं भी ये चीज़ें स्टार्ट करूँ कि योगा करना स्टार्ट करूँ। बहुत लोगों ने मुझे ये चीज़ का मतलब गाइडेंस दिया कि यार योगा करो, योगा करने से बहुत फ़ायदा होता है, सूर्य नमस्कार करो। मुझे ऐसा लगता है क्या ही हो जाएगा, लेकिन होता है दोस्तों। बहुत लोगों ने बोला है, मैंने किया नहीं, वो बात अलग है। आपको करना चाहिए, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आपको करना चाहिए। मैं भी करूंगा बहुत जल्द, और मैं आपके साथ शेयर भी करूंगा कि मैंने करना स्टार्ट कर दिया है। इसके अलावा एक और चीज़, वो है मेडिटेशन। ये आपके दिमाग को शांत करता है। ये मैं करता हूँ, ये मैं करता हूँ, ये मैं आप लोगों को बोलूँगा, हाँ ये मैंने किया है। जो काफ़ी लोग बोलते हैं सर आप इतने शांत कैसे रहते हैं, शांत रहने के पीछे का रीज़न ही है दोस्तों मेडिटेशन करना। मेडिटेशन क्या है? मेडिटेशन ये चीज़ है कि मतलब आप अपने आधे घंटे के लिए, आप 10 मिनट का समय दो, 5 मिनट का समय दो, 10 मिनट दिन, मतलब पूरी दिन दुनिया की चीज़ों को त्याग कर, हटाकर अपने दिमाग को पूरा खाली कर देना, ये है मेडिटेशन। इस चीज़ को करिए। पूरा दिन भर में आपने जो भी चीज़ें की, आपके साथ कुछ बुरा हुआ, घर वालों ने कुछ बोला, परिवार वालों ने बोला, रिश्तेदारों ने कुछ बोला, सारी चीज़ों को अपने दिमाग से निकाल दीजिए और सिर्फ अपने गोल के बारे में सोचिए कि आप इस चीज़ को कैसे पा सकते हैं और उसके लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। और last, to be more productive, समय काटना छोड़ दीजिए दोस्तों। हम में से ऐसे 90% लोग होते हैं जो अपना समय काटते हैं, सिर्फ समय वेस्ट करते हैं, टाइम पास करते हैं। जो हम अक्सर लाइफ में ऐसे बोलते हैं ना, चल यार थोड़ा टाइम पास करते हैं, थोड़ा घूम फिर के आते हैं, टाइम पास हो जाएगा। ये चीज़ को करना बंद करिए, क्योंकि ये टाइम पास करने के लिए नहीं है। टाइम ऐसी चीज़ है जो एक बार पास हो गया ना तो आप ज़िंदगी में फेल हो जाओगे। तो टाइम को कभी पास मत करो अगर ज़िंदगी में फेल नहीं होना है तो। उम्मीद करता हूँ आज की जो जितनी भी बातें थी, आप इन सब चीज़ों को अपनी लाइफ में अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, कुछ प्रोडक्टिव करेंगे और बहुत आगे जाएंगे। All the best, you can and you will, अगर आप चाहें तो।